नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Desi Khana Desi Vlog में। तो आज की जो ये वीडियो है ना, ये आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए भी एक ख़ास रेसिपी है। तो आप इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगी कि किस तरीके से आप चना और दाल को अंकुरित करें और किस तरीके से आप ये हेल्दी और टेस्टी सी चाट बनाएं, जिन्हें अगर आप रोज़ भी खाएंगे ना तो भी बोर नहीं होंगे। आप एक कटोरी सुबह नाश्ते में अपने बच्चों को ये दे देंगे तो बच्चों में ताकत तो आएगी, पूरे दिन एनर्जी बनी रहेगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो मुट्ठी के करीब चना लिया है, जो काला चना होता है ना वो वाला। तो अब यहाँ पे मैं आपको माप के भी दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये माप के दो मुट्ठी चना है। तो ये चार आदमियों के लिए आराम से इसमें चार कटोरी बन जाएंगी। और दो मुट्ठी ही मैंने यहाँ पे साबुत हरी मूंग दाल ली है, जिसे मोठ भी बोलते हैं। तो ये भी मैंने यहाँ पे दो मुट्ठी ही ली है। तो आपको क्या करना है कि ये दो मुट्ठी दाल भिगो करके, जैसे आज सुबह आप इसे छोड़ देंगे पूरे दिन के लिए इसे भीगने के लिए, तो ये मैंने सुबह भिगो दी है। अब इसे पूरे दिन इसी पानी में इस तरीके से भिगो करके रखेंगे और पानी इसमें ज़्यादा डालेंगे ताकि अच्छे से फूले, और इसे ढक करके रख देंगे। तो ढकना इसके लिए बहुत ज़रूरी है, अगर आप ऊपर से थोड़ा वेट डालेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। तो ये देखिए शाम को ये इस तरीके से फूल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ना, ये चना और दाल अच्छे से फूल गए हैं। तो फिर शाम को आपको क्या करना है, इसे अंकुर लाने के लिए कि इसे धुल करके दो तीन बार और किसी कपड़े में लपेट के रख देना है। तो अभी आप देखेंगे ना तो ये दाल सॉफ्ट हो गई है। ये देखिए इस तरीके से अगर आप इसे तोड़ते हैं तो फिर ये इस तरीके से टूट जाती है। तो आपको इसे मसल करके धो लेना है अच्छे से और इसे दो तीन बार धोना है ताकि इसमें बिल्कुल भी गंदगी ना रहे। तो यहाँ पे दो तीन बार मैंने इसे धुल लिया है। अभी हम क्या करेंगे कि एक कॉटन का कपड़ा लेंगे और इस तरीके की कोई जाली ले लेंगे और ये जो एक कपड़ा है ना इसे थोड़ा सा हम भिगो लेंगे। तो हो सके तो आप वाइट कलर का ही कपड़ा लीजिए ताकि दाल के अंदर कलर ना छूटे, क्योंकि दाल में अगर आप ज़्यादा टाइम तक कपड़ा गीला रहेगा तो कलर छोड़ सकता है। तो इस तरीके से आप कॉटन का कोई वाइट कपड़ा ले लीजिए, फिर इसे जाली के ऊपर इस तरीके से फैला देंगे और ये पूरी दाल और चना इसके अंदर डाल देंगे। अब इसे लपेट करके और इसी के अंदर ढक देंगे। तो ये देखिए मैंने इस दाल को अच्छे से इसके अंदर लपेट लिया। आप चाहे तो इसकी गांठ भी मार सकते हैं। तो इस तरीके से लपेट देना है, चाहे तो ऊपर से आप एक टॉवल ढक सकते हैं जिससे कि ये सूखे नहीं और इसमें अंकुर अच्छा निकले। तो ये पूरी रात मैंने इन्हें कपड़े में लपेट कर रखा हुआ था। तो दूसरे दिन सुबह मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें किस तरीके से अंकुर निकले हुए हैं। तो ये देखिए, जैसे आप सुबह देखेंगे तो आपको इस तरीके के छोटे-छोटे अंकुर इसमें दिखाई देंगे। लेकिन अभी अगर आपको इसमें बड़े अंकुर निकालने हैं तो आपको क्या करना है कि इसे लपेट करके वापस से पूरे दिन और पूरी रात के लिए छोड़ना है। तकरीबन ये पूरा अंकुर निकलने में छत्तीस घंटे इसमें लग जाते हैं। तो अभी इसमें आप देख रहे हैं ना कि छोटे-छोटे अंकुर निकल आए हैं।
ये देखिए इसी तरीके से दाल में भी और चने में भी। तो अभी हम क्या करेंगे, इसे वापस से ढक करके पूरे दिन और पूरी रात के लिए छोड़ देंगे। और अगर कपड़ा सूख गया है तो उसके ऊपर थोड़े से पानी के इस तरीके से छींटे लगा दीजिए ताकि कपड़ा गीला रहेगा तो अंकुर इसमें अच्छे निकलेंगे। तो वापस से मैंने इन्हें ढक करके रख दिया है। और जिस दिन आपको ये खाने हैं ना, उससे पहले वाली रात में आपको क्या करना है कि एक मुट्ठी किशमिश लेनी है, वो भी आपको पानी में भिगो करके रख लेनी है। इससे ना इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल खट्टा मीठा सा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक मुट्ठी मूंगफली ली है और एक मुट्ठी किशमिश ली है। अभी इन्हें हम रात में भिगो करके रख देंगे, ये सुबह तक अच्छे से फूल जाएंगी। तो आपको ढक करके इन्हें रख देना है। तो पूरी रात भीगने के बाद आप दूसरे दिन इन्हें चेक करेंगे तो इस तरीके से आपको मूंगफली और किशमिश बिल्कुल फूली हुई मिलेंगी, ये सॉफ्ट हो गई हैं। तो अभी आपको इन्हें दो तीन बार धुल लेना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाए। तो आप देख सकते हैं ना कि दोनों चीज़ कितने अच्छे से फूल गई है। आप इसमें ये ज़रूर डालें क्योंकि मूंगफली में भी बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो मूंगफली का आप देख रहे हैं ना कि किस तरीके से छिलका निकल रहा है, तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो ये बच्चों को आप नाश्ते में ज़रूर दीजिए। तो ये मैंने धुल ली है। और अभी इधर जो ये चना और जो मूंग दाल है, ये भी मैं आपको दिखाती हूँ। इन्हें भी रखे हुए तकरीबन छत्तीस घंटे हो गए हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ना कि इसमें कितने अच्छे अंकुर निकले हैं। तो ये देखिए कितने बड़े बड़े इसके अंदर अंकुर निकल आए हैं। तो आप इसी तरीके से ये चना और मूंग दाल में अंकुर ला सकते हैं, है ना, बहुत ही ज़्यादा आसान। तो चलिए अभी इसकी चाट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़ा सा कटोरा ले लिया है, इसके अंदर ये चना और दाल को दोनों को डाल देंगे। अब इसके अंदर डालेंगे किशमिश और मूंगफली। तो किशमिश और मूंगफली भी आप इसमें ज़रूर भिगो करके डालिए, इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसके अंदर डाल देंगे एक एप्पल कटा हुआ। तो फ्रूट आप अपनी पसंद से कोई भी डाल सकते हैं जो भी आपके पास घर पे मौजूदा है। तो यहाँ पे मैंने एक एप्पल डाल दिया है, यहाँ पे एक मैंने टमाटर लिया है बारीक काट के, और मैंने आधा खीरा लिया हुआ है उसे भी बारीक टुकड़ों में काट लिया है। और यहाँ पे मैंने एक अनार लिया है छील के, इसके दाने इसके अंदर डाल देंगे। इनसे ना इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बच्चे हों या बड़े बहुत ही ज़्यादा खुश होकर के खाएंगे। अभी मैंने यहाँ पे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है जिन्हें बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अगर आप हरी मिर्च नहीं डालना चाहते हैं तो उसे पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने धनिया लिया है बारीक काट के, इससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब यहाँ पे हम डालेंगे स्वाद के अनुसार काला नमक, थोड़ा सा यहाँ पे वाइट नमक डालेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच के करीब चाट मसाला। तो जितना आप इसे चटपटा बनाना चाहें ना उस तरीके से बना सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं इसके अंदर चाट मसाला और डाल रही हूँ, मुझे इसमें कम लग रहा था। फिर इसके बाद इसके अंदर निचोड़ देंगे हम एक से डेढ़ नींबू। इससे ना ये जो चाट सी बन जाएगी, इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल खट्टा मीठा चटपटा, क्योंकि अनार दाने और जो हमने किशमिश डाली है ना उससे थोड़ी मिठास आएगी इसके अंदर एप्पल से। आप इसमें चाहे तो केला भी काट के डाल सकते हैं, आप अपनी पसंद के फ्रूट कोई भी इसके अंदर काट करके डाल सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को आप अच्छे से मिला लीजिए।
तो यहाँ पे मैंने चम्मच से भी मिला लिया है तो अभी इसे थोड़ा सा इस तरीके से मिला लेंगे ताकि सारे में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये आप अपने परिवार में सुबह नाश्ते में सभी को एक एक कटोरी खिलाएँगे ना तो उनमें कभी भी प्रोटीन विटामिन की कमी नहीं होगी। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और जो वेट लॉस करने की सोच रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। सुबह नाश्ते में सभी चीज़ें छोड़ करके एक कटोरी आप ये खा लीजिए, ना ही तो दिन भर थकान रहेगी, ना कमजोरी, ना किसी चीज़ की कमी होगी शरीर में। और इसे खाने के बाद ना आप फास्ट फूड की तरफ देखेंगे भी नहीं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर आप सभी को पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, ताकि मैं आप सभी के लिए ऐसी ही नई नई रेसिपियाँ लाती रहूँ। तो मिलते हैं ऐसी किसी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.